ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी हमारी आलू की चाट जो कि बहुत बहुत डिलीशियस है। इस नवरात्र इसे ज़रूर बनाएं। जो बच्चे नहीं भी व्रत रहते हैं वो भी मांग मांग कर खाएंगे। तो चलिए देखिए कि इस चाट को हमने कैसे बनाया है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज ये देखिए हम आलू की चाट बनाने जा रहे हैं, जिन जो कि हमने बॉयल्ड आलू ले लिए हैं अपनी आवश्यकता अनुसार और इनको हमने चॉप करके रख लिया है। तो ये देखिए और भी इंग्रेडिएंट हम दिखाएंगे जो कि हम कट करके पहले से ही रख लिए हैं, जिससे कि आपका टाइम ख़राब ना हो। तो देखिए हमने टमाटर को काट कर लिया है और मिर्च को भी बारीक कट कर लिया है और ये रही हरी धनिया, इसको भी हमने कट कर लिया है। तो चलिए बनाते हैं। तो ये देख सकते हैं गाइस, हमने इसमें दो से तीन स्पून घी ऐड करना है और अब इसमें हमें डालना है ज़ीरा हाफ टेबल स्पून। इसे भुनने देंगे और फिर हम ऐड करेंगे इसमें टमाटर। देखिए गाइस, एक बात और बताएं कि ये चाट बहुत बहुत हेल्दी एंड टेस्टी है। इसको खाने के बाद भूख आपको नहीं लगने वाली, क्योंकि हम इसमें ऐसे इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे। तो चलिए देखते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना टमाटर और मिर्च जो हमने कट करके रखी थी, और इसमें हम नमक ऐड करेंगे क्योंकि हमें टमाटर को पकाना है। देखिए आप चाट में बिल्कुल कच्चा टमाटर यूज़ कर सकते हैं, मगर हमारे बच्चे को नहीं पसंद है। हमारे बच्चों को कच्चा टमाटर नहीं पसंद है, इस वजह से हम पका करके डालेंगे। और मिर्च भूनने से उसका तीखापन, घी में भूनने से तीखापन कम हो जाता है, इस वजह से डालेंगे। तो ये देखिए हमने कुक ढक करके कुक कर लेना है, जिससे कि अच्छे से ये गल जाए टमाटर। देखिए टमाटर हमारे पक चुके हैं अच्छे से। तो अब इसमें चॉप्ड आलू रख डाल देंगे जो कि बॉयल करके रखे थे, इनको हम डालकर इसमें फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हम चलाते हुए फ्राई करेंगे और अच्छे से कुक करेंगे। एक बात और, इसमें हमने अच्छे से बना लेना है। देखिए हमारे फ्राई हो चुके हैं अच्छे से। तो इसमें अब हम ऐड करेंगे मखाने, क्योंकि ये मखाने हमारे ड्राई रोस्ट करे हुए हैं तो ये बहुत ज़्यादा क्रंची हैं। चाट का हमारा क्रंच बढ़ा देंगे, जिससे कि बच्चे इसी वजह से मांग मांग कर खाएंगे, क्योंकि इसमें क्रंचीपन है। ठीक है, तो ये देखिए हमने इसमें कुछ पीनट्स डाली हुई हैं। देखिए पीनट अगर आप खाते हो ना व्रत में तो आपको का लंबे समय तक भूख नहीं लगती है, इस वजह से इसमें हमने पीनट्स भी ऐड करी है। तो ये काफ़ी हेल्पफुल है हेल्पफुल है। तो ये देखिए इसमें हमने हरी धनिया भी ऐड करी है। तो इसको खाने के बाद आपको ना भूख लगेगी और ना ही एनर्जी की कमी आएगी शरीर में। तो ये हम बना चुके हैं अपनी आलू की चाट। देखिए इस समय पर अगर आपको खट्टा ज़्यादा पसंद है तो आप एक नींबू भी निचोड़ सकते हैं इसमें। हमें खट्टा ज़्यादा पसंद नहीं है, इसलिए हमने नींबू नहीं ऐड किया है, हमने टमाटर की खटास को ही रखा है। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए कितनी यम्मी, कितनी टेस्टी लग रही है देखने पे, देखने में ही कि देख कर ही मुंह में पानी आ रहा है। बिल्कुल टेस्टी। इस तरह की आप आलू की चाट व्रत में बना करके खाएंगे ना तो हर व्रत में हर तरीके से बस यही खाना पसंद करेंगे। तो ये देखिए बड़ों के लिए हरी मिर्च रख लीजिए। तो हमने सर्व कर दी हरी मिर्च के साथ। अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।